तो दोस्तों आज मेरे किचन में बन एक कप आटे से बना रहे कुकीज़ कोई बिना कोई ओवन में, बस देसी स्टाइल में। ये देखने में जितना खूबसूरत है ना, खाने में उससे भी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। हेलो मोटा भाई मोटा बहन, आप सभी का स्वागत। दोस्तों ये मैं घर का शुद्ध देसी घी ले रहा हूँ, जो मलाई से बनाते हैं ना वो वन थर्ड कप ले रहा हूँ, अराउंड सेवेंटी फाइव ग्राम जितना होगा ये। तो जितना हमने देसी घी डाला तो उतना ही क्वांटिटी में शुगर डालना है। पीसी हुई शक्कर, जो घर पे शक्कर रहती है उसको मैंने मिक्सर में पीस लिया है, वो डालना है। तो बिस्किट बनाने का मेन स्टेप ये है कि हमें घी और चीनी को अच्छे से मिलवा देना है एक दूसरे के साथ में, समझ लो कि प्यार करवा देना है, तभी आपके बिस्किट ना एकदम उभर कर आने वाले हैं। तो पाँच से सात मिनट इसे अच्छे से मिक्स करना है हमें। आज तो आपके हाथों की एक्सरसाइज होने ही वाली है। अगर आपके पास ब्लेंडर हो तो उसका भी यूज़ कर सकते हो, पर हाथों से बनाने का जो टेस्ट आता है ना उसका तो एकदम कुछ बात ही अलग है। तो हमें पाँच से सात मिनट इसे अच्छे से मिक्स करना है जब तक कि एकदम ये सॉफ्ट और क्रीमी ना हो जाए। तो दोस्तों यहाँ पर मुझे पाँच से सात मिनट हो चुके हैं फेंटते हुए। आप देख सकते हो थोड़ी क्रीमी हो चुकी है और मिक्सर पे भी चिपकने लग गई है। तो बस इसे थोड़ा सा और फेंट लेंगे, हमारी घी और चीनी एकदम घुल मिल चुकी है। बस घी और चीनी की मोहब्बत को एक स्टेप और आगे लेके चले गए। यहाँ पर मैं एक स्टेनर ले रहा हूँ, उसके अंदर एक कप में आटा डाल रहा हूँ, जो आपके घर में नॉर्मल आटा है वो यूज़ करना है, और आधा कप बेसन ले रहा हूँ। आपके घर में जो भी बेसन हो वो यूज़ कर सकते हो। इसमें थोड़ा सा बेकिंग पाउडर डालेंगे, सॉल्ट डालेंगे और कार्डेमम पाउडर डालेंगे। जो इलायची पाउडर होता है ना, उसको मैंने पीस कर डाल दिया है। अब इसे अच्छे से छान लेना है। मैंने स्टेनर इसलिए यूज़ किया है ताकि इसमें कभी-कभी बेसन के दाने रह जाते हैं, दिख रहे हैं ना आपको दाने। तो यहाँ पर मैं सभी इंग्रेडिएंट को छान ले रहा हूँ। तो दाने को ना थोड़े चम्मच से प्रेस कर दे तो ये टूट जाएगी और इसे भी छान लेना है हमें। तो आप देख सकते हो सभी इंग्रेडिएंट मैंने छान लिए। बस अभी इसे अपने मुलायम से हाथों से मिक्स करना है। तो धीरे धीरे इसे मिक्स करें, कोई गाई ना करे, एकदम प्यार से हलू हलू अपने हाथों से मिक्स करें। तो देख सकते हो आप, हमने जो घी और चीनी का मिक्सचर बनाया था इसके अंदर हम ये सारे ड्राई इंग्रेडिएंट मिक्स कर देंगे अच्छे से। तो यहाँ पे हाथों से अच्छे से मिक्स कर देना है। तो यहाँ पर हमारा मिक्सचर बन रहा है। तो देख सकते हो यहाँ पर हमारा मिक्सचर बन तो रहा है, अपन बहुत खस्ता है। तो इसके अंदर हम आधा कप दूध डालेंगे। आप पहले थोड़ा दूध डालें और फिर ऐसे मिक्स कर दें। अगर लग रहा है आपको थोड़ा और दूध डालना चाहिए, इसमें क्रैक्स आ रहे हैं, तो फिर और डाल के इसे मिक्स कर दे। तो हमें दूध डाल के इसे अच्छे से मिक्स करना है, जैसे आप नॉर्मली आटा गूंदते हो ना घर पर, उसी तरीके से इसे भी गूंद लेना है। तो मैं इतने हाथों से इसे अच्छे से मिक्स कर ले रहा हूँ। जो बाकी का थोड़ा सा दूध है उसे भी हम डाल देंगे पूरा। तो डाल के बस इसे वापस मिक्स कर देंगे। देख सकते हो अभी धीरे धीरे गूंदने आ चुका है, सभी इंग्रेडिएंट एक साथ आने लग गए हैं। बस अच्छे से इसे गूंदना है हमें हाथों से। तो यहाँ पर मैंने अच्छे से गूंद लिया है। अब इसे फ्रीज़र में रखेंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए। दस से पंद्रह मिनट इसे रखना ही है फ्रीज़र में, तभी आपके कुकीज़ एकदम अच्छे से बनेंगे।
तो दोस्तों मुझे आटा को फ्रीज़र में रखकर 20 मिनट हो चुके तो इसको बाहर निकाल लेंगे। तो इसे थोड़ा साइड में रख के हमें थोड़ा सा पीस लेना है हाथों में। हाथों के में लेकर इसे अच्छे से गोला बनाना है, मतलब राउंड शेप बनाना है हमें। तो यहाँ पर मैंने राउंड शेप बना लिया है, इसे प्रेस कर लेंगे थोड़ा हाथों से। यहाँ पर नीचे रख के इसे हाथों से अच्छे से प्रेस कर ले ताकि थोड़ा राउंड शेप बन जाए। तो अभी हमें एक राउंड कटर लेना है, तो इसके ऊपर हमें राउंड कटर रख के अच्छे से काट देना है राउंड शेप में। अगर आपके पास राउंड कटर ना भी हो तो भी मैं आपको एक ट्रिक बताऊँगा इसके आगे वाले स्टेप में, तो ये ज़रूर देखें। तो यहाँ मैंने साइड के निकाल दिए है, देख सकते हो एकदम परफेक्ट राउंड शेप आया है। तो इसे हमें स्पैचुला या चम्मच की जो पतला चम्मच है ना फ्लैट वाला, तो इससे मदद से हमें उठा लेना है। तो यहाँ पर हमारा बिस्किट रेडी है। तो हमें प्लेट में मैंने बटर पेपर लगाया, उसके ऊपर ये कुकीज़ रख दिया है राउंड शेप वाले। तो अगर आपके नीचे पक रहे तो थोड़ा सा इसके ऊपर आटा डस्ट करे ड्राई, और थोड़ा सा हाथों में फिर से वापस ले और राउंड शेप बनाए इसका। थोड़ा राउंड शेप बनाए, इसे प्रेस करें और वापस नीचे रख कर जिधर हमने आटा डस्ट किया तो उसके ऊपर रख के प्रेस कर दे। तो यहाँ पर मैं आसानी से प्रेस कर लिया है राउंड शेप में। अभी आपके घर में ग्लास तो होगी, तो ग्लास की इसके ऊपर रख के राउंड शेप में काट ले। देख सकते हो ग्लास से एकदम परफेक्ट कुकी का शेप आता है, ना ही बड़ा ना ही छोटा, एकदम परफेक्ट शेप आता है। तो दोस्तों हमने थोड़ा सा आटा डस्ट किया तो देख सकते हो नीचे भी चिपक नहीं रहा, एकदम आसानी से निकल जा रहा है। तो यहाँ पर मैंने सभी कुकीज़ को बनाकर रेडी कर लिया है, अब इसको गार्निश करेंगे। तो सबसे पहले बिस्किट पर हम आलमंड कट करके डाल रहे हैं। आलमंड को एकदम पतला पतला काट देना है और इसको कुकीज़ के ऊपर रखना है और अच्छे से प्रेस कर देना है। बस इसी तरीके से दूसरे कुकीज़ के ऊपर मैं आलमंड डाल रहा हूँ और अच्छे से प्रेस कर देना है बस। तो यहाँ पर मैं थोड़े चॉकलेट स्प्रिंकलर भी डाल रहा हूँ, जो कलरफुल चॉकलेट स्प्रिंकलर है ना, वो भी एकदम दिखने में भी कुकीज़ एकदम अच्छे दिखते हैं और खाने में भी अच्छे लगते हैं। बस इसे भी डालकर हमें प्रेस कर देना है। याद रखिए कुकीज़ को एकदम प्यार से बनाए तभी एक बहुत ही ज़्यादा अच्छे बनते हैं। बस यहाँ पर मैं चॉकलेट स्प्रिंकल डाल के प्रेस कर देना है। तीसरे में मैं चोको चिप्स ले रहा हूँ, यहाँ पर वाइट चोको चिप्स ले रहा हूँ। आपके पास ब्लैक चोको चिप्स रहेगी तो वो भी आप यूज़ कर सकते हो। बस चोको चिप्स को भी डालकर डालकर अच्छे से प्रेस कर देना है। तो यहाँ पे मैं चौथे पे ब्लैक स्प्रिंकलर ले रहा हूँ, चॉकलेट स्प्रिंकलर, ये भी मैं डाल के प्रेस कर दे रहा हूँ। आप ना जो आटे उसके अंदर भी चोको चिप्स डाल के मिक्स कर सकते हो। तो दोस्तों आज बिना ओवन के हम कुकीज़ बनाएंगे। उसका मेन रीज़न ये है कि हमारे घर पे ओवन है ही नहीं, तो नाराज़ नहीं होना है, हम बिना ओवन के बहुत टेस्टी कुकीज़ बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई में नमक डाल के उसके ऊपर रिंग डाला। तो यहाँ पर हमें प्री हीट करने रख दिया है पाँच मिनट के लिए। तो यहाँ पर पाँच मिनट हो चुके हैं। अब इसके अंदर हम कुकीज़ जो हमने बनाए थे वो डालेंगे। तो यहाँ पर जो हमने प्लेट में बटर पेपर रखे, कुकीज़ रखे थे वो डाल रहे हैं।
तो बस
बस अभी इसे हमें कवर करके 20 से 25 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकाना है। तो यहाँ पर 20 से 25 मिनट हो चुके हैं, देख सकते हैं हमारी कुकीज़ भी एकदम परफेक्ट कुक हो चुके हैं, एकदम बेक हो चुके हैं, एकदम क्रिस्पी भी हो गए। तो इसे थोड़ा ठंडा होने दे, कोई गाय ना करे, आराम से ठंडा होने दे। ठंडा होने के बाद में इसे प्लेट में निकाल ले। तो यहाँ पर मैं ठंडा होने के बाद में प्लेट में सभी कुकीज़ को निकाल ले रहा हूँ।
देख सकते हैं, आपको मैं बताता हूँ कुकी देखते हो परफेक्ट कुक हुए, पीछे से भी एकदम गोल्डन ब्राउन कलर है मस्त बेक होने का। तो यहाँ पे सारे कुकीज़ हमारे कुक हो चुके हैं। तो दोस्तों हर दिवाली में आप तेल का तो बनाते ही हो, तो इस दिवाली आप बिना तेल का कुछ हेल्दी बना ले। तो दोस्तों हमारे आटा के कुकीज़ बन के रेडी है, आपको तोड़ के भी दिखाता हूँ, एकदम परफेक्ट बेक हुए हैं। दोस्तों अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक बटन ज़रूर करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है उसे दबा दें और जो बेल नोटिफिकेशन से ऑल पर रखें इसी तरीके के मेरे रेगुलर वीडियोस देखने के लिए। सो मिलते हैं जल्दी एक और नई रेसिपी के साथ में। टेक केयर, बाय बाय, सयोनारा।